ना मैदा, ना आटा, ना बेसन और ना ही दूध, सिर्फ हम सूजी और दही से बनाएँगे बिस्किट जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आपने इसे एक बार अगर ट्राई कर लिया ना तो आप बार बार इसे बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए हम बनाते हैं दही वाले सूजी के बिस्किट। तो इसके लिए सबसे पहले हमने लिया एक कटोरी, हमने लिया सूजी और बारीक वाली सूजी अगर नहीं है तो इसको आप थोड़ा सा मिक्सर जार में आप पीस सकते हो। तो इसको हम मिक्सर जार में पीस लें। तो मेरे पास थोड़ी थोड़ी सी मोटी वाली सूजी है तो इसको हम पीस लेंगे। बारीक सा इसका हम एक पाउडर तैयार कर लेंगे। तो देखिए एकदम बारीक सा हमने ये सूजी को पीस लिया। एक हम बड़े बाउल में सूजी को पहले हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये वाली जो बिस्किट है ना, आप इन्हें एक हफ्ते तक स्टोर करके भी रख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं। अब इसके अंदर हम डालना है एक कटोरी चीनी। जितनी हमने सूजी ली उतनी ही चीनी ले रहे हैं। आप इसकी जगह मिश्री का भी यूज़ कर सकते हो। और चीनी देखिए हमने बारीक सा पीस लिया है। अब चीनी को हमने पीस लिया, इसी में हम डालेंगे एक पिंच हम डालें इसके अंदर नमक, और एक पिंच हम डालेंगे खाने वाला सोडा या मीठा सोडा जो होता है ना, वो हम इसके अंदर डालेंगे। तो एक पिंच हम डालने के बाद, या आप चुटकी से भी नाप सकते हो। तो एक पिंच हमने नमक, एक पिंच हमने सोडा डाला है। और इसमें हम एक चम्मच डालें इलायची पाउडर, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आता है, तो ज़रूर डालिएगा। तीन से चार चम्मच के करीब इसमें हम डालें नारियल का बुरादा। तो ये मार्केट में आपको आसानी से नारियल का बुरादा मिल जाता है, या आप इसे घर पे ही बना सकते हो। घर पे कैसे बनाते हो उसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पे शेयर की, तो आप वहाँ से लिंक दे देंगे तो आप उसको भी चेक कर लीजिएगा। इधर हम ले रहे हैं दही। तो दही ध्यान रखना कि एकदम ताज़ा दही हमें लेना है, खट्टा बिल्कुल भी ना हो, ताज़ा दही हमें लेना है। तो हम इसमें दही ले रहे हैं चार से पाँच चम्मच के करीब करीब हम दही लें, और दही जो है गाढ़ा वाला दही है, तो चार से पाँच चम्मच के करीब हमने दही लिया, या आप आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा दही ले सकते हो। तो इसके अंदर हम जो दही है उसको भी हम डाल देंगे। तो आधी कटोरी थोड़ा सा हमने ज़्यादा लिया, तो दही को हम इसी में डाल देंगे। जो हमने चीनी और उसमें दही नारियल बुरादा वगैरह डाला, उसके अंदर ही मिक्सर जार में हम दही डाल देंगे। अब इसके अंदर एक बड़ा चम्मच हम इसमें Desi ghee डालें। तो घी हमने पिघला के मेल्टेड Desi ghee हम ले रहे हैं। अगर आप स्पून से डालो तो पाँच से छः चम्मच के करीब आप नाप करके डाल सकते हो, पर हमने ये बड़ा दाल वाला चम्मच तो पूरा एक चम्मच हमने भर के Desi ghee लिया। और इन सबको हम अच्छा सा एक पेस्ट तैयार कर लेंगे सभी का। तो देखिए बहुत स्मूथ सा इसका पेस्ट तैयार हो गया। अब हमने जो ये सूजी ले रखी है बारीक वाली, इसके अंदर हम सिर्फ दो चम्मच गेहूँ का आटा डालेंगे। आप चाहो तो इसमें मैदा का भी यूज़ कर सकते हो, पर हम सिर्फ दो चम्मच गेहूँ का आटा डाल रहे हैं। अगर आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। और इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मच के करीब करीब डालना है सफ़ेद वाला तिल। तिल से इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो इसमें हमने जो आटा डाला है, तिल डाला है, सूजी में अच्छे से मिक्स हो जाए, तो इसलिए हम पहले अच्छे से हाथ से सबको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद में हम जो हमने ये पेस्ट तैयार किया है ना दही और उसका, घी का, उसको हम डाल देंगे। दही, चीनी, घी का पेस्ट जो है इसके अंदर डाल के हम पहले अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें। थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे तो दो बार में हमने पूरा जितना इसका ये हमने पेस्ट तैयार किया उसको डाल करके हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अभी आपको लग रहा हो कि ये तो बहुत ज़्यादा गीला हो गया, कैसे बनेगा? पर जो सूजी होती है ना, फूलती है तो इसको हम अब रख देंगे कम से कम बीस से पच्चीस मिनट के पच्चीस मिनट बाद में ये काफ़ी अच्छे सा सॉफ्ट सा एक डो बन के तैयार हो जाएगा। तो इसमें बीस मिनट से कम से कम बीस मिनट तो ज़रूरी रखना है। तो देखिए हम आपको दिखा रहे हैं तो हमने इसे पच्चीस मिनट के करीब रखा और देखिए काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट सा इसका एक डो टाइप में बन गया, यानी सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गई। और इसको हम हाथ से अच्छे से मसल लेंगे, जैसे हम एक आटा गूँथते ना सॉफ्ट सा, तो उस टाइप से हमें एक अच्छा सा डो लगा लेना। तो इसको हमने काफ़ी अच्छे से मसल लिया, काफ़ी अच्छा चिकना सा देखिए हो गया। और इसके अंदर हमें कुछ भी नहीं डालना, क्योंकि हमने घी डाला था उसके वजह से बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो इस टाइप से हमने पूरा इसको देखिए अच्छे से मसल लिया और बिल्कुल भी कहीं भी गीला नहीं है। देखिए एकदम सॉफ्ट सा डो बन गया। अब हम इस क्या करेंगे, इसके छोटे छोटे पोर्शन तोड़ेंगे। तो इसको तोड़ने के बाद में हम इसका एक रोल तैयार कर लेंगे पहले, जैसे सिलेंडर टाइप में इसका हम एक अच्छा सा रोल तैयार करना है। तो आप पीढ़े पे या किचन काउंटर पे कर सकते हो, पर हम इसे चॉपिंग बोर्ड पे एक अच्छा सा रोल तैयार करेंगे। उसके बाद में हम इसके पीस कट करेंगे। तो पीस आप जैसे भी आप कट करना चाहो उस हिसाब से कट कर सकते हो, या आपके यहाँ कुकी कटर है तो उससे भी आप इसके अच्छा डिज़ाइन दे सकते हो, शेप दे सकते हो। तो हम इसे चाकू से इसका एक डिज़ाइन देंगे। तो इससे पहले मैंने गेहूँ के आटे के जो बिस्किट तैयार किए थे तो उसको हमने कुकी कटर से इसका शेप दिया था, तो उससे भी काफ़ी अच्छा था। पर इस टाइप से देखिए हमने पूरा अच्छे से इसका एक सिलेंडर टाइप में चिकना सा बना दिया है। उसके बाद हमें हल्का सा तिरछे में कट करेंगे ताकि देखने में थोड़ा अच्छे लगते हैं। पर ये आप पर डिपेंड करता है कि आप इसे किस किस टाइप से कट करना चाहते हो। तो सारे इस टाइप देखिए हम कट करने के बाद में हल्का सा हाथों से लग इसको चिपटा कर देंगे ताकि थोड़ा पकने में आसानी हो जाती है। तो हल्का सा चिपटा करेंगे हम, इस टाइप से हाथ से चिपटा कर देंगे। पहले तो जितने भी हैं सबको हम इस टाइप से चिपटा करने के बाद में इसमें हम लेंगे वो कांटा या फॉक जिसको बोलते हैं, उसको लेकर के इससे हम डिज़ाइन तैयार करेंगे। तो ये ऑप्शनल अगर मगर ये इससे ना थोड़ा देखने में और अच्छा लगता है और थोड़ा सा हल्का सा मतलब फ्लैट हो जाता है ना, तो इससे क्या होता है कि थोड़ा पकने में आसानी होती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता पकने में। तो इस टाइप से जितने हैं सब में हम इस टाइप डिज़ाइन बना दें, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। और बिल्कुल देखिए चिपक नहीं रहा कि इसमें चिपक रहा है ऐसा कुछ है, क्योंकि जो हमने इसके अंदर घी और दही डाला ना उसकी वजह से इसका टेस्ट भी तो काफ़ी अच्छा आता है और बिल्कुल भी नहीं चिपकते, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं ये। तो इस टाइप से देखिए हमने सब पे डिज़ाइन तैयार कर दिया। उधर हमने ऑयल चढ़ा दिया। आप चाहो तो इसे Desi ghee में बना सकते हो, फ्राई यानी कि कर सकते हो, पर हम इसे रिफाइंड ऑयल में इसको फ्राई करेंगे। तो इस अगर आप चाहो तो इसे बेक भी कर सकते हो, बेक करके आप अच्छे से बनाए तो वो भी काफ़ी टेस्टी बनते हैं। पर इसे हम फ्राई कर रहे हैं तो हल्का सा रिफाइंड ऑयल बहुत ज़्यादा हमें गर्म नहीं करना, जब हल्का गर्म रहा तो हमने इसके अंदर डाल के डाला तो हल्के हल्के बुलबुले से उठने लगे। तो इस टाइप से सारे डालने के बाद इसको हम स्लो फ्लेम पे इसको हम पकने देंगे। तो तुरंत हम नहीं टच करेंगे, हल्का सा जब कलर आएगा उसके बाद ही हमें टच करना, वरना टूटने का डर होता है। देखिए हल्के हल्के से कलर आ गए ना, तब हम इसको धीमे से इसको हम पलटेंगे ताकि इसमें बिल्कुल, क्योंकि अभी ज़्यादा सॉफ्ट है ना तो टूटने का डर होता है, पर अगर आप हल्के से पलट रहे हो तो नहीं टूटते बिल्कुल भी। तो नीचे जब इसका अच्छा सा कलर आ गया तो उसको हम एक एक करके इस टाइप से पलट दे रहे हैं। तो आप चाहो तो स्पून से जैसे भी आपको सुविधा हो उस हिसाब से आप पलट दीजिए। देखिए इसका बहुत अच्छा सा जब कलर आ गया, कम से कम इसे तीन से चार मिनट लग जाते हैं फ्राई करने पहली बार में, क्योंकि पहली बार में जो ऑयल होता है इतना गर्म नहीं होता है। मगर जो दूसरी बार में आप इसे फ्राई करते हो तो दो से तीन मिनट के अंदर अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। उसके बाद हम इसे रख देंगे ठंडा करने के लिए। तो दूसरा बैच है, इसको भी हम तैयार कर ले रहे हैं। बहुत ही आसानी से बन जाती है, बहुत टाइम नहीं लगता, बस सूजी फूलने में जो टाइम लगता है ना वही टाइम लगता है, बाकी इसको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। और जो ये दही वाले होते हैं ना, इसका बहुत अच्छा अच्छा टेस्ट आता है, कोई बता नहीं सकता कि ये किस चीज़ से आपने बनाई, इतने अच्छे बनते हैं। जब मैंने घर पे बनाया तो मेरे बच्चों को बहुत पसंद है। इसको आप बना के टिफ रख दीजिए तो एक हफ, एक हफ्ते तक तो ख़राब ही नहीं होते। किसी भी एयर टाइट डिब्बे में आप भर के रख सकते हो, बच्चों के स्कूल के टिफ़िन के लिए दे सकते हो, या आप शाम के भूख में भी खा सकते हो। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। देखिए सारे जब अच्छे से बन गए तो हमें ये ध्यान रखना कि उनको पूरा अच्छे से ठंडा करने के बाद ही किसी भी कंटेनर में आप भर के रखिएगा। तो ऊपर से हम थोड़ा सा, क्योंकि त्यौहार है तो थोड़ा सजावट ज़्यादा ज़रूरी है, तो हम इसमें थोड़ा सा पिस्ता बारीक बारीक कट करके इसको हमने अच्छा से ऊपर से गार्निश किया है और साथ में हमने थोड़ी सी गुलाब की पत्तियाँ ली हैं, उससे इसको हम गार्निश करेंगे ताकि देखने में और सुंदर लगे। खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए इस दीपावली पे। तो आप अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो देखिए हम आपको तोड़ करके भी दिखा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं ये, एकदम खस्ता से बने हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो एक, एक बार एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, happy Diwali.